तो यार एक कहावत है ना, शेर आया शेर आया वाली, और जब एक्चुअली में शेर आता है तो लोगों को भरोसा ही नहीं होता वो आ गया। जैसे pathaan jawan कब आई और कब बैक टू बैक 2000 करोड़ कमा के चली गई, शायद किसी ने सपने में भी नहीं सोचा था। तब बॉलीवुड को जरूरत थी तो सिर्फ एक नाम याद आया था और अब फिर से बॉलीवुड को बचाने उसका बादशाह ही आएगा ना। Shahrukh Khan the king of Bollywood is coming back sir. Finally वो अच्छे दिन आएंगे जब हिंदी सिनेमा से साउथ वाले और अंग्रेज दोनों डर के भाग जाएंगे। king नाम तो सुना ही होगा, shahrukh khan ने काफी सीरियसली ले लिया है अपने फैंस को और अब बारी हेटर्स की है उनको इसी नाम से बुलाने की। तो यार 2 नवंबर आने वाला है और जैसा आपको पता है shahrukh khan के लिए सबसे ज्यादा अगर कुछ मैटर करता है तो वो है उनके फैंस, उनकी ऑडियंस। और इस वक्त ऑडियंस की सिर्फ एक डिमांड है, ये दिवाली king वाली, माने 2 नवंबर या फिर 1 नवंबर की रात ठीक 12 बजे shahrukh khan का कमबैक अनाउंस कर दिया जाए। माने king का teaser मांग रहे हैं लोग पूरे हक के साथ। एक्चुअली डंकी ने shahrukh khan की सक्सेस हैट्रिक को पूरा होते होते अधूरा छोड़ दिया था। तो इस बार बारी king की है जिसको ऐसा धमाका करना पड़ेगा जिसके बाद बॉक्स ऑफिस पे ऐसा नंबर आए कि jawan और pathaan दोनों का कलेक्शन आपस में जुड़ जाए। ये सब तो हो गई सपनों वाली बातें जिसको रोज हर एक shahrukh khan फैन देख रहा है, लेकिन रियलिटी में king को लेकर बहुत बड़ा पंगा हो गया है सर। दरअसल कुछ इंसाइडर्स होते हैं ना जो किसी भी खबर को ऑफिशियल होने से पहले जनता को सुना के एक्साइट कर देते हैं, हाइप बना देते हैं किसी फिल्म का। वो लोग इस बार खुद बुरी तरह कंफ्यूज हो गए हैं और इस कंफ्यूजन की वजह खुद shahrukh khan की फिल्म king है जिसने हर किसी को धोखे में डाल दिया है। एक सेक्शन है जो साफ बोल रहा है कि 2 नवंबर को king का announcement 100% आएगा। इवन रेड चिलीज के ऑफिस पे स्पेशल पोस्टर शूट भी किया गया है। कुछ लोगों ने तो यहाँ तक दावा कर दिया कि सिर्फ पोस्टर नहीं, अच्छा खासा वीडियो teaser भी आएगा जिसमें shahrukh khan को एज king प्रेजेंट किया जाएगा। तो दूसरी तरफ कुछ लोग लॉजिक ढूंढ रहे हैं, उनके हिसाब से king की रिलीज डेट ईद 2026 की है और अभी से फिल्म को अनाउंस करना माने हाइप को फालतू में वेस्ट करना। उनके हिसाब से king को ऑफिशियली अनाउंस किया जाएगा ईद 2025 पे, वो भी सलमान खान की फिल्म सिकंदर के साथ। थिएटर्स में एस आर के प्लस सलमान का कॉम्बो दिखाया जाएगा। वैसे झूठ नहीं बोलूंगी, ये वाली बात सोचने में थोड़ी ज्यादा कन्विंसिंग लग रही है क्योंकि एक साल पहले फिल्म को अनाउंस करना वो भी teaser के साथ धमाका कर देगा। बट एक तरफ मैं खुद shahrukh khan की फैन हूँ तो बॉस लालच मुझे भी है कि 2 नवंबर को चाहे पोस्टर ही क्यों ना हो, कुछ तो फिल्म से रिलेटेड आ जाए। और भैया फाइनली ऊपर वाले ने हम सबकी सुन ली है क्योंकि 2 नवंबर छोड़ो, आज के आज अभी के अभी king से shahrukh khan का फाइनल लुक रिवील हो गया है। देखो ऐसी खबरें काफी टाइम से मार्केट में घूम रही थी कि अगर आपको jawan में विक्रम राठौड़ वाला कैरेक्टर पसंद आया तो king आपको जैकपॉट लगाने वाली है, क्योंकि फिल्म में shahrukh khan एक सॉल्ट पेपर लुक माने सफेद बाल और स्टाइलिश बियर्ड के साथ प्रेजेंट किए जाएंगे। विक्रम राठौड़ का भी बाप होगा ये कैरेक्टर। रईस एक अंडररेटेड फिल्म है, उसमें जो स्क्रीन प्रेजेंस था shahrukh khan का वो लिटरली pathaan jawan इन सबसे भी 10 टाइम ज्यादा खतरनाक था, वो king में लौटेगा।
वैसे आपको पता ही होगा, king में एस आर के एक डॉन बनने वाले हैं जो आगे चल के सुहाना के गुरु बनेंगे और किसी तरीके का रिवेंज बदला लेने में उनकी हेल्प करेंगे। इनिशियली फिल्म सुहाना के लिए लिखी गई थी, बट बाद में एस आर के को कहानी इतनी पसंद आई कि सुजॉय घोष ने उनको कहानी का लीड कैरेक्टर बनाने का फैसला कर लिया। तो अब मुद्दे की बात, क्या हुआ ऐसा कि इंटरनेट पे लोग बोल रहे हैं कि 2 नवंबर से पहले ही king का लुक लीक हो गया। दरअसल कुछ फोटोज बाहर आए हैं बॉस। shahrukh khan किसी स्पेशल इवेंट में अपने ब्रांड को प्रमोट करने गए थे, वहीं पे उनका वो सॉल्ट पेपर लुक पूरी दुनिया के सामने आ चुका है। इस लुक से इतना तो कंफर्म है कि इसका सीधा सीधा कनेक्शन king के साथ ही है और क्या पता चोरी चोरी चुपके चुपके फिल्म का पोस्टर शूट हो गया है। माने इस लुक में एक हिंट छुपा है 2 नवंबर को होने वाले धमाके का, जिसका अंदाजा शायद कोई नहीं लगा रहा है। शेर आया शेर आया और वाकई में आ जाए। सोच के देखो उस टाइम जब बॉलीवुड का सबसे बड़ा क्लैश होने वाला है, साल की दो सबसे बड़ी फिल्म्स आपस में भिड़ने वाली हैं, आर पार की जंग लड़ी जाने वाली है, उस वक्त भी लोगों के बीच इस चीज का हाइप सबसे ज्यादा है कि shahrukh khan की फिल्म अनाउंस होगी या नहीं, तो जब king खुद थिएटर्स में आएगा बॉक्स ऑफिस का क्या हाल करके जाएगा। एंड फ्रैंकली बोलूं, ये लुक या फिर कुछ दिन पहले वाली फोटोज अगर सच में king से जुड़ी हुई हैं तो बॉस ये कॉन्फिडेंस देखकर ऐसा लग रहा है कि ये बंदा पूरा इंडियन सिनेमा हिलाने वाला है। फिलहाल 2 नवंबर का प्लान 50-50 है, बट मुझे भरोसा है एस आर के फैंस को डिसअपॉइंट नहीं करेंगे, कुछ तो कंटेंट जरूर आएगा जो ईद 2026 का स्टेज सेट कर जाएगा। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पर भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.